नमस्कार मित्रों, मैं आप सभी का babulal rajbhar. सबसे पहले मैं आप सभी को नवरात्र के पावन पर्व पर मैं माता रानी से निवेदन करूंगा कि आप सभी पर अपना आशीर्वाद बनाए रखें। लोग कर रहे हैं और सरकार के बड़े जिम्मेदार व्यक्ति, संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग उस धरना प्रदर्शन को भरसक कुचलने का प्रयास कर रहे हैं। हम इस घटना का निंदा करते हैं और लखीमपुर खीरी में मारे गए लोगों के प्रति अपनी भावपूर्ण श्रद्धांजलि अर्पित। मित्रों, आंदोलन करने के लिए एक मजबूत संगठन का होना बहुत जरूरी है जो राजनीति से परे हो। जैसे कि किसान आंदोलन आज 9-10 महीने से चल रहा है, जिस मजबूती के साथ चल रहा है, और सरकार भी उनकी हर बात को मान रही है। मानना इसलिए जरूरी है कि उनके पास संख्या बल है, उनके पास समाज का सहानुभूति है, सहयोग है, आशीर्वाद है। यह तो बड़े पैमाने पे एक किसान आंदोलन है और मैं विशेष रूप से राजभर समाज के लोगों से कहना चाहूँगा कि हर समाज में जो भी जातियां हैं, हर समाज में लड़ने के लिए एक अलग से संगठन बना हुआ है। वह संगठन न्याय अन्याय के लिए अत्याचार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, इसके खिलाफ लड़ने के लिए उनके पास अपना अपना संगठन है। जैसे कि सवर्ण समाज में करणी सेना है। तो ऐसा महसूस हमें हो रहा है कि आज जिस तरह से हमारे राजभर समाज के ऊपर सूर्यराज जी आपका स्वागत है। आप लिख रहे हैं कि रियल राजभर क्षत्रिय, क्षत्रिय हम लोग हैं, लेकिन आज क्षत्रियता लोगों के अंदर मर गई है। क्षत्रियता आज होती तो निकट 2-3-4 महीने में हमारे समाज के लोगों का दिन दिन दोपहर मर्डर पे मर्डर हो रहा है। आज क्षत्रियता होती तो उनके उस परिवार के प्रति क्षत्रिय लोगों को आगे जाना चाहिए, अन्याय के खिलाफ सबसे पहले बिगुल बजाना चाहिए, उनकी तलवारें म्यान से बाहर निकलनी चाहिए। लेकिन हम केवल फेसबुक और व्हाट्सएप पर क्षत्रिय लिख देने से हम क्षत्रिय नहीं हो जाएंगे। क्षत्रियता का हमारे अंदर, हमारे रगों में खून बहना चाहिए, जो इस समय हमें दिख नहीं रहा है। जो लोग क्षत्रिय क्षत्रिय राजपूत राजपूत कर रहे हैं वो हमारे समाज से सबसे ज़्यादा डरपोक हैं। हमने कभी इतने, हमारे समाज पर इतना अत्याचार हुआ है। मुकेश इनकाउंटर कांड आपके सामने है, मऊ की घटना, पिंटू राजभर दिन के 11 बजे गोलियों से भूना गया, वो आपके सामने है। बासदेवपुर गाजीपुर में भुआल राजभर की हत्या होती है, वो आपके सामने है। और ढोणाडीह में एक राजभर की हत्या होती है, वो आपके सामने है। कुशीनगर में एक लड़का कई कई महीनों से रोड पर न्याय का भीख मांग रहा है, वो आपके सामने है। ये क्षत्रियता होती हमारे समाज में, यदि क्षत्रियता होती तो ये क्षत्रिय लोग इन जगहों पर अवश्य जाते। कंचन राजभर जो लड़की पुलिस की तैयारी कर रही थी, गाजीपुर जनपद की थी, वो अब घटना आपके सामने है। उस पीड़ित परिवार से हमारी बात हुई है, वह पीड़ित परिवार दबाव में आकर के अपने आप को असहाय महसूस करके समझौता करना पड़ा है। हमारी उससे बात हुई थी, मैंने पूछा कि इस घटना में क्या हो रहा है, तो उसने कहा कि सर जी हम लोग क्या करें, हम लोगों के पास उतने लड़ने की क्षमता नहीं है, हम लोगों का कोई सहयोग करने वाला नहीं है, इस नाते हम लोगों ने, पुलिस ने हम लोगों से समझौता करा दिया। तो मित्रों, जिनके पास कुछ नहीं उन्हें समझौता होनी चाहिए। आखिर कैसे लड़ेंगे? ऐसे भी उनके परिवार में कुछ नहीं है लड़ने के लिए, तो फिर लड़ के क्या करेंगे? तो ये हमारे समाज में, अवधेश चौधरी जी आप आ गए हैं हमारे भाई, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। तो यह क्षत्रियता होती तो हमें जितने घटनाओं का मैंने आपके समक्ष जिक्र किया, किसी क्षत्रिय ने जो फेसबुक व्हाट्सएप पर पेपरों में बड़े बड़े हेडलाइनों में लिखवा रहे हैं कि मैं क्षत्रिय हूँ, भारतीय क्षत्रिय हूँ, नागवंशी क्षत्रिय हूँ, सूर्यवंशी क्षत्रिय हूँ, इनकी उपस्थिति हमने कहीं देखा नहीं है। एक एग्जाम्पल के रूप में बता रहा हूँ, सूर्यवंशी क्षत्रिय के कुछ संगठन के लोग जो अपने आप को सूर्यवंशी समाज के सबसे बड़े या बड़े पदाधिकारी भी हैं, उनकी मैं बता रहा हूँ। एक हमारे समाज के सूर्यवंशी क्षत्रिय हैं राणा विजय जी, राणा विजय सूर्यवंशी क्षत्रिय। पहले तो राजभर लिखा करते थे, लेकिन अब राजभर राजभर बिरादरी से अलग हो गए हैं, अब वो सूर्यवंशी क्षत्रिय में हो गए हैं। उनका घर है ढोड़ाडी, ढोड़ाडी घर है, जहां पर देखिए नाम भूल रहा हूं, देखना पड़ेगा। वहां पर एक राजभर का 11-10 बजे दिन में लाठी डंडे से मारकर हत्या कर दी गई। वह घटना 3 जून को है, 3 जून को घटना है, लेकिन अभी तक उस पीड़ित परिवार को भरोसा सरकार के द्वारा भरोसा पे भरोसा, भरोसा पे भरोसा मिलता रहा है, लेकिन अभी तक न्याय नहीं हुआ है। तो यह सूर्यवंशी क्षत्रिय के गांव की घटना है। जब सूर्यवंशी अपने गांव के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने वह परिवार, वह व्यक्ति, उस सूर्यवंशी का रिश्ते में कुछ न कुछ लगेगा, भतीजा लगे या भाई लगे, कुछ न कुछ लगेगा। लेकिन जब सूर्यवंशी अपने परिवार के लिए, अपने गांव के लिए लोग नहीं लड़ सकते हैं, तो उस सूर्यवंशी से मैं क्या आशा रख सकता हूं कि दूसरे जनपद के राजभर समाज के लिए लोग लड़ेंगे। तो मित्रों, ये सारी चीजों का मैंने अध्ययन करते हुए मैंने एक शेरे पूर्वांचल संगठन, शेरे पूर्वांचल एक आंदोलन संगठन का निर्माण किया है। बड़ा लोगों, हमारे समाज के नौजवानों में जो इस बात को जान रहे हैं, इससे परिचित हैं, उनकी सहानुभूति, उनके इस संगठन के प्रति उनकी लालसा जिज्ञासा बढ़ती जा रही है। आज 4-5 रोज हो गया, 4-5 रोज नहीं, 2 अक्टूबर को यह संगठन का महात्मा गांधी के 2 अक्टूबर के जयंती पर इस संगठन का निर्माण हुआ था। 2 अक्टूबर को इसलिए हुआ था कि महात्मा गांधी ने जो स्वतंत्रता संग्राम के लिए लड़ाई अपने नेतृत्व में लड़ने का काम किया, उनका जन्मदिन 2 अक्टूबर को था। तो मित्रों, मैं संगठन की जयंती कहिए या उस संगठन का जन्म कहिए, हमने 2 अक्टूबर को ही रखा। 2 अक्टूबर को ही इस आंदोलन, चूंकि गांधी जी आंदोलन से जुड़े हुए हैं, तो इस आंदोलनकारी मंच का, इस आंदोलनकारी संगठन का उत्पत्ति कह लीजिए, जन्म कह लीजिए या स्थापना दिवस कह लीजिए, 2 अक्टूबर ही है। आज मैं अपने समाज के जो हमें देख रहे हैं, जो हमारे कार्यक्रम को देखते हैं, जो हमारे हर एक्टिविटी को देखते हैं नौजवान, अब तक आज के डेट में अब तक 11 जनपदों में यह संगठन फैल चुका है। मित्रों, संगठन बनाने से नहीं होगा। हमने संगठन को बनाया, यह महसूस करके, यह सोच करके संगठन को बनाया कि जब तक हमारे समाज के लोग एक मंच पर अन्याय के खिलाफ, अत्याचार के खिलाफ लड़ेंगे नहीं, लड़ाई ठानेंगे नहीं, तब तक हमारे समाज पर अत्याचार, अन्याय होता रहेगा। यह ऐसे रुकने वाला नहीं है। नेताओं के पीछे पीछे घूमने से आपके समाज के ऊपर हो रहे अन्याय अत्याचार पर खत्म नहीं होगा। अन्याय अत्याचार तब खत्म होगा जब आप समाज के लिए महाराजा सुहेलदेव राजभर को प्रेरणा स्वरूप मान करके, सर पे कफन बांध करके अपने समाज को बचाने के लिए निकलेंगे, तो निश्चित रूप से अन्याय अत्याचार जो राजभर समाज के ऊपर एक क्षत्रिय कुल के ऊपर हो रहे अत्याचार को तब बंद होगा। तो मैं राजभर समाज के नौजवानों से, हर जनपद के नौजवानों से, पूरे उत्तर प्रदेश के नौजवानों से मैं निवेदन करना चाहूंगा कि आप इस संगठन से जुड़िए। आपकी जितनी संख्या आपकी होगी उतना इस संगठन को बल मिलेगा। और मैं खुले मन से कह रहा हूं, इस संगठन में जुड़ने के लिए, देखिए, संगठन के पास दो चीजें संगठन को मजबूत करती है। एक तो सदस्यों का संख्या बल होना चाहिए और दूसरा चीज कि उस संगठन का अपना कोष मजबूत होना चाहिए, ताकि कोष संख्या बल होगा और संख्या बल के साथ साथ कोष मजबूत होगा तो हम कहीं भी खर्चा लगा करके हम जा सकते हैं, उनके लिए लड़ सकते हैं, उनके लिए सारी सुविधाएं हम मुहैया करा सकते हैं। तो संख्या बल और कोष दोनों मजबूत होना चाहिए। तो जुड़ने के लिए, इस संगठन से जुड़ने के लिए आपको अपना फोटो देना पड़ेगा। यदि आपके फेसबुक पर फोटो है तो फोटो ले लिया जाएगा। आपको अपना पता देना पड़ेगा और संगठन के लिए 201 रुपया सदस्यता शुल्क निर्धारित किया गया है। 201 रुपया मात्र सदस्यता शुल्क निर्धारित किया गया है। वह सदस्यता शुल्क आपको संगठन को मजबूत बनाने के लिए, संगठन के कोष को मजबूत बनाने के लिए वह देना पड़ेगा। तो मित्रों, मैं बता देना चाहता हूं, इस संगठन तेजी से आगे बढ़ रहा है। हमारे राजभर समाज के नौजवान इस संगठन से जुड़ रहे हैं। अब तक 11 जनपदों में यह संगठन अपना पांव पसार चुका है। और मैं राजभर समाज के बहनों से भी कहूंगा, माँ बहनों से भी कहूंगा कि आप भी दुर्गा का रूप धारण करके समाज को बचाने के लिए आपको आगे आना पड़ेगा। इसका उदाहरण मैं मऊ जनपद में पिंटू राजभर हत्याकांड में हो रहे प्रदर्शन का, आप उस वीडियो को देखिए, उस माँ बहनों को देखिए जिन्होंने नवरात्र से पहले ही दुर्गा का और काली का और चंडी का रूप धारण किया था। तो हम कोई भी आंदोलन मित्रों, हम लड़ रहे हैं, हम अपने लिए नहीं लड़ रहे हैं। हमारी जिंदगी कितनी बची है, आपकी जिंदगी कितनी बची है, लेकिन निश्चित रूप से सुहेलदेव महाराज जब भारत के लिए लड़े थे, भारत के लोगों के लिए लड़े थे, तो ये सोच के नहीं लड़े थे कि हम राजा बनेंगे। लड़ाई में, आंदोलन में कुछ भी हो सकता है। तो महाराजा सुहेलदेव राजभर जी की आज अमर गाथा इसलिए गाई जा रही है कि वह अपने लिए नहीं, वो समाज के लिए लड़े थे, इस देश के लिए लड़े थे। तो मित्रों, हम लोगों को भी अपने लिए नहीं, अपने आने वाली नस्लों के लिए लड़ना पड़ेगा। आज राजभर समाज के बस्तियों में चले जाए, देखेंगे उनके जीवन स्तर को देखेंगे तो आप शायद बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। आज हमारे समाज के, हमें दुख के साथ यह भी कहना पड़ रहा है कि आज हमारे समाज के जो मसीहा बनते हैं, मसीहों की कमी नहीं है हमारे समाज में। सबसे ज्यादा राजभर समाज में मसीहा पैदा हुआ है। राजभर समाज ने अपने को असहाय महसूस करके एक ना एक को, एक ना एक को मसीहा बनाता जा रहा है और उन्हें मिल क्या रहा है? कुछ नहीं। उल्टे उनका समय और पसीने की खून कमाई खर्च हो रहा है, कुछ भी नहीं मिल रहा है। आज हमारे समाज में किसी की भी सरकार बनी, हमारे जन्म से पहले भी या हमें सोच संभालने से पहले भी हर पार्टियों की सरकार बनी है, सपा की बनी है, बसपा की बनी है और भाजपा की भी बनी है, कांग्रेस की भी बनी है। सभी पार्टियों में हमारे समाज के नेता ने हमारे भोली भाली जनता का वोट लेने का काम किए हैं और सभी परिवर्तन का लालच दिखाए हैं और मिला क्या? कुछ नहीं मिला। आज स्थिति बद से बदतर है। आज सभी समाज को देखिए, आप उन हरजन समाज को देखिए जिन्हें हम चमार जात कहते हैं, उनको देखिए। हमारे सामने की घटना है, उनकी घर की औरतें पशुओं के गोबर में अनाज जो था, उस अनाज को निकाल करके दलिया और रोटी बनाने का काम किए। हमारा समाज इतना नीचे नहीं था, लेकिन वह समाज देखिए आज अपने आंदोलन के बदौलत अपने आंदोलन के बदौलत वह समाज कहाँ से कहाँ गया। हर गांव में चले जाइए, हरजन बस्ती देख लीजिए और राजभर बस्ती देख लीजिए। आज वह समाज गुलामी करता था, वह समाज झाड़ू पोछा लगाता था, वो आज कहाँ पहुंच गया? केवल और केवल आंदोलन के बल पे। उन लोगों ने अपने समाज के लिए लड़ा है। लेकिन हम क्या है, हम ना लड़ रहे हैं और ना किसी लड़ने वाले को सपोर्ट कर रहे हैं। आज हमें दुख के साथ यह भी कहना पड़ रहा है मित्रों कि आज हमारे समाज के जो भी लोग संपन्न लोग हैं, जिनके पास पैसा है, सामर्थ्य है, आज मैं दुख के साथ कह रहा हूं कि ये लोग अपने खून पसीने की गाढ़ी कमाई को उन लोगों को चंदा का रूप में देते हैं जो समाज को ठगने और बेचने का काम करते हैं। जो समाज के लिए लड़ रहा है उन्हें किसी ने एक रुपये का चंदा नहीं दिया है। मित्रों, मैं आपको बता देना चाहता हूं, मऊ में मैं दो दो बार आंदोलन किया हूं, लेकिन हमारे समाज के जो भी पूंजीपति और क्षत्रिय और जो भी राजपूत हैं, हमें उस कार्यक्रम को करने के लिए, उस पीड़ित परिवार को मदद करने के लिए एक भी रुपये का मदद नहीं किए हैं। तो मित्रों, हमें चंदा चाहिए भी नहीं, हमें इस तरह का चंदा नहीं चाहिए। हमें अपने सदस्यों से सदस्यता शुल्क के रूप में हम अपना काम करते चले आ रहे हैं और काम करते रहेंगे, इसलिए कि हमें नेक काम करना है। हमें किसी की 2 नंबर का चंदा नहीं चाहिए, नहीं तो वह 2 नंबर का चंदा वही हाल करेगा जो हमारे समाज के नेताओं का हाल हुआ है। आज हमारे समाज के बड़े बड़े नेता जो 20-20 साल, 25-25 साल मंत्री रहे हैं, आज उनकी दया, उनकी स्थिति देख लीजिए। आज गाड़ियों का काफिला लेकर, जिस गाड़ी में लोग नहीं रहते, नोट के बल पर काफिला लेकर घूमते हैं। क्या गाड़ियां वोट करेंगी आपको? क्या गाड़ियां वोट आपको नेता बनाएगी? सबकी स्थिति देखिए। आज पुनः ये लोग राजभर बस्तियों में, जहां गरीब तबके के लोग आते हैं, जहां रोटी कपड़ा और मकान के लिए लोग तरसते हैं, वहां लोग जा करके अब घुटना टेक रहे हैं। जितना आप रैली में, जितना आप कार्यक्रम में खर्च करते हैं, यदि राजभर बस्ती में, राजभर का आज बारिश में राजभर बस्ती बहुत सारे राजभर लोग हैं जिनका घर गिर चुका है, उनके पास 500 रुपया का करकट खरीदने के लिए पैसा नहीं है। यदि वो आप रैली का पैसा, आप कार्यक्रम का पैसा यदि उन बस्तियों में देते, 4-4 करकट खरीदवाते और एक टाली ईंटा देते, मुश्किल से 20,000 रुपया यदि एक परिवार को देते तो वह परिवार कम से कम इस जाड़े में और बरसात में कम से कम सुरक्षित तो अपने आप को रखता और वह परिवार आपके लिए समर्पित रहता। लेकिन आप दिखावा कर रहे हैं, दिखावा अब नहीं चलेगा। अब सभी को जमीन पर उतर के काम करना पड़ेगा। किसी का मर्डर होता है तो उस हत्या में जाकर के उनके लिए आंदोलन करना पड़ेगा। समाज अब जाग रहा है। हम जैसे लोग समाज को जगाने का काम कर रहे हैं, हम जैसे लोग ये बताने का काम कर रहे हैं कि जो जिंदगी भर पर पूरी अपनी सारी नौजवान जवानी में आपके लिए कुछ नहीं कर पाए तो बुढ़ापा में क्या कर पाएगा। बहुत सारे लोग समाज के लिए लड़े हैं, समाज के लिए अपना नीति निर्देश बना करके और अपने पुत्रों के लिए किसी अन्य पार्टी के सामने घुटने टेक देते हैं, मात्र एक पुत्र के लिए, एक टिकट के लिए, एक सीट के लिए। आप टिकट तो ले सकते हो, पार्टी में ज्वाइन कर, लेकिन जीतने की गारंटी कौन देगा? जीतने की गारंटी वोट कौन देगा? वोट जनता देगी, जिन्हें आप अपने चप्पल के पैरों तले मसलने का काम किए हैं। लोगों के पास पैसा नहीं था, नोटबंदी से पहले हो या नोटबंदी के बाद हो, लेकिन लोगों ने, हमारे समाज के नेताओं ने बोरे में नोट भर भर करके गंगा में और नदी में बहवाने का काम किया है। जब आप नेता बनने आए थे तो आपके पास साइकिल चलने के लिए जगह नहीं थी। तो मित्रों, यह नेता हैं, नेतागिरी करते रहेंगे और आते रहेंगे, जाते रहेंगे, लेकिन केवल आपको दिखाने के लिए, आपके साथ फोटो खिंचवाने के लिए ये लड़ेंगे नहीं आपके दुख सुख में। बासदेवपुर में भुआल राजभर का मर्डर हुआ। भुआल राजभर माननीय ओम प्रकाश राजभर जी का सदस्य है। आप ओम प्रकाश राजभर जी ने यह स्वयं अपने मुंह से कहा था, अपने पोस्ट पे लिखा था कि भुआल राजभर सुभाषपा का सदस्य है। क्या सदस्य बनना गुनाह है? यदि आपके पार्टी का सदस्य था तो आपको उनके घर, उसके घर जाना चाहिए, 2 रुपया, 10 रुपया, 20 रुपया का मदद करना चाहिए। लेकिन आपने क्या किया? कुछ नहीं किया। मित्रों, मैं नाम किसी का लेना नहीं चाहता हूं, लेकिन कहना पड़ेगा, मजबूरन कहना पड़ रहा है। हमें किसी नेता प्रेता से कोई दुश्मनी नहीं है। जब सुभाषपा बनी थी तो मुझे बहुत खुशी हुई थी। 2017 में जब माननीय ओम प्रकाश राजभर जी मंत्री बने थे तो हमें बहुत खुशी हुई थी कि चलिए हमारे समाज की एक पार्टी है, हमारे समाज का एक नेता है जो समाज को सही दिशा में आगे ले जा रहा है। लेकिन मैं उनके साथ रहा, मैं उनके साथ काम किया। मैं आजमगढ़ मंडल उपाध्यक्ष रहा, मेन बॉडी।
लेकिन मेरे समझ से वह ओम प्रकाश राजभर कोई और होगा। और आज का ओम प्रकाश राजभर ये तो परिवार में लिप्त हुआ ओम प्रकाश राजभर है, वह ओम प्रकाश राजभर नहीं है। उस ओम प्रकाश को समाज की चिंता थी, लेकिन इस ओम प्रकाश राजभर को केवल अपने परिवार की चिंता है। अभी मैंने वीडियो एक देखा है, उसको वायरल भी किया हूं, बहुत सारे लोग सपोर्ट भी कर रहे हैं और जो अंधभक्त हैं उन्हें डिसलाइक भी कर रहे हैं, उल्टा सीधा बोल भी रहे हैं। आप उस वीडियो के माध्यम से आप कह रहे हैं कि आप हमको जहूराबाद की जनता को, जहूराबाद की सम्मानित जनता को, जिसने आपको छड़ी पर बटन दबाया है, विधायक बनाया है, उस विधायक के बहुत दौलत आपने मंत्री बना है, और उस जनता को, वो किसी भी समाज की जनता हो, वो राजभर हो या बीन हो या केवट हो या मलाह हो, जो भी जनता हो, जनता जनता होती है। वोट पर किसी का नाम नहीं लिखा रहता है, उस बटन पर नाम नहीं लिखा रहता है। तो आप उन्हें कह रहे हैं कि आप हमको वोट नहीं दिए हैं, गठबंधन को वोट दिए। आप अब सही बोले हैं, अब आप सही बोले हैं। आप खुद अपने मुंह से कह रहे हैं कि आप हमको वोट नहीं दिए, गठबंधन। गठबंधन किसके साथ था? भाजपा के साथ था। इसका मतलब कि राजभर समाज आपको कहीं वोट नहीं दिया है, दिया है तो भाजपा के जान करके दिया है। तो आपके पास राजभर समाज कहाँ है? आज आप कहे हैं, वहां पे कहें, कल के परसों बांसडीह में आकर भी कह सकते हैं कि आपने हमको वोट नहीं दिया, आप तो भाजपा गठबंधन को दिए हैं। तो इस वीडियो से आपको जो वोट लोग देंगे उन्हें इस वीडियो देख करके अपने मन में सोचना चाहिए। जीत कर भी आप कहते हैं कि आप हमें वोट नहीं दिए, तो हारने के बाद तो और कहेंगे। तो यह जनता का सवाल है। और यदि आप विधायक बन गए हैं तो क्या नेता से अपने वोटरों का सवाल जवाब करने का अधिकार नहीं है? है। फिर आप जनता के बीच में जाएंगे, कहां कहां आप कहेंगे कि हमको वोट नहीं दिए हैं। खैर आपका दोष नहीं है, ये बौखलाहट है। आप समाज से, समाज आपके साथ था और आप स्वयं इस तरह का कार्य कर रहे हैं जिससे समाज आपसे हटता जा रहा है। मित्रों, विषय हमारा ये नहीं था, विषय ये था कि आंदोलन के लिए आप लोगों को एक मंच पर आना पड़ेगा, अपनी तादाद को दिखाना पड़ेगा। तो इस आंदोलन, एक बात मैं और कह रहा हूं, हमारे राजेश भैया दिल्ली से देख रहे हैं, हमें सुन रहे हैं। मित्रों, हम अपनी समाज की बात कर रहे हैं। हमारे समाज के लोगों, हमारे समाज किनसे किनसे ठगा गया है, मैं इस पर बात कर रहा हूं। यही गलती किया हूं कि नाम ले लिया हूं, नाम नहीं लेना चाहिए, सभी लोगों ने ठगा है। तो मित्रों, मैं ये कहना चाहता हूं कि अभी तक हमारे समाज में कोई आंदोलन करने के लिए किसी परिवार के अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए कोई अभी तक संगठन नहीं बना था। बना हो तो बता दीजिए। आज राजनीतिक पार्टियां किसी मर्डर में, किसी के मरने पर क्यों नहीं जाते हैं? इसलिए नहीं जाते हैं कि उन्हें चिंता है कि हम इस व्यक्ति के साथ, इस पीड़ित व्यक्ति के साथ हम जाएंगे तो जो विपक्षी है, जिसने हत्या किया है, वो हमसे नाराज हो जाएगा, यह सोच करके नहीं जाते हैं। और जो सामाजिक संगठन हमारे समाज में बहुत सारे सामाजिक संगठन है, मेरे पास भी एक शोषित एकता सेवा समिति है, NGO है, सामाजिक संगठन है। सो सामाजिक सेवा, सामाजिक संगठन सेवा का काम करते हैं, ये लड़ने भिड़ने के लोग काम नहीं करते हैं। जाड़े में कंबल बांटेंगे, किसी के घर भोजन नहीं है तो दो वक्त का रोटी देंगे, वस्त्र नहीं है तो वस्त्र बांटेंगे, ये समाज सेवा का काम है, ये सामाजिक संगठनों का काम है। लेकिन लड़ने के लिए इन दोनों चीजों से अलग हटके काम करना पड़ेगा। लड़ने के लिए उस संगठन के पास यह सोचने का समय नहीं होना चाहिए कि विपक्षी हम मारेगा, कि हमसे हमारा विरोध करेगा, कि क्या करेगा, यह नहीं सोचेगा। जैसा कि आपने हम एग्जाम्पल दिए हैं, बहुत सारे घटनाओं में हम गए हैं, पेपर में लड़े हैं, लेकिन जो मऊ वाली घटना है वो सबसे अलग घटना है। मऊ की घटना गंभीर इसलिए है कि मऊ अमीला घोसी में आता है, घोसी विधानसभा में आता है, और घोसी विधानसभा का विधायक हमारे राजभर समाज का। इस नाते और दूसरी चीज की वह घटना दिन के 11:15 पर हुई है, मेन चट्टी पर हुई है, पुलिस चौकी के बगल में हुआ है। और तो और 2 महीने तक एक भी हत्यारा नहीं पकड़ा गया था। उस FIR को NCR के रूप में कूड़े में फेंक दिया गया था। आपके आशीर्वाद से, आपके ताकत से, आपके ऊर्जा से, आपके स्नेह से हमने उस कार्यक्रम को लिया, गंभीरता से लिया और पहली बार 1 सितंबर को मैंने उस पीड़ित परिवार को लेकर के, उस गांव के लोगों को लेकर के, अपने मित्रों को लेकर के हमने धरना दिया, हमने ज्ञापन दिया और ठीक 2 तारीख को 2 हत्यारा पकड़ा। अब ये देखिए, पहली को कार्यक्रम होता है, 2 तारीख को हत्यारा पकड़ा जाए। इतना जल्दी क्रिमिनल हत्यारा जो 2 महीने में नहीं पकड़ा गया, वो 10, 1, 2, 4, 5 घंटे में शाम को कार्यक्रम खत्म हुआ और 8 बजे रात को उस पीड़ित परिवार की यहाँ सूचना आ गया कि एक हत्यारा पकड़ा गया है, आप कर देख लीजिए। 7-8 घंटे में हत्यारा कैसे पकड़ा गया? तो निश्चित रूप से मित्रों, उस हत्यारे को बड़े लोगों ने संरक्षण दिया था और इस ताक में थे कि कोई नहीं होता है, कोई इस पर यह बवाल नहीं बढ़ता है, यह घटना ऊपर तक नहीं जाता है तो कोई बात नहीं है, जाएगा तो हम तुमको हाजिर करा देंगे, तुमको सामने कर देंगे। यही चीज हुआ है। दूसरी चीज कि एक हत्यारा बाहर था, पुलिस के अनुसार एक हत्यारा बाहर था और हमने पुनः 20 तारीख को, उसी दिन 1 तारीख को अल्टीमेटम दिया था कि 20 तारीख को हम पुनः आएंगे, यदि पीड़ित परिवार को न्याय नहीं मिलता है तो पुनः 20 तारीख को आएंगे। 20 तारीख को मित्रों हमने पुनः अपने समाज के लोगों को, जो आंदोलन, जो पीड़ित परिवार का सहयोग करना चाहते थे, उनके लिए लड़ना चाहते थे, उनको मैंने इकट्ठा किया और मऊ में पैदल मार्च के द्वारा हमने उस कार्यक्रम को किया। आपने देखा, मेरे पास उस कार्यक्रम को करने के लिए सहमति थी सरकार की, प्रशासन की, हमने लिया था उनसे, लेकिन पुलिस फिर भी किसी के इशारे पर नहीं तो जहां से हमारा कार्यक्रम शुरू हुआ था वह पुलिस चौकी के बगल से, जो रेलवे स्टेशन के गेट के ठीक बगल में पुलिस चौकी है, उस बगल से हम रेलवे मैदान से हमारा कार्यक्रम स्टार्ट हुआ। पुलिस को रोकना था तो वहीं पे रोक देती, लेकिन पुलिस ने वहां नहीं रोका। पुलिस इसको उतना गंभीरता से नहीं ले रही थी। लेकिन जैसे हमने मऊ के आजमगढ़ तिराहे के ठीक पहले, जहां हमारे माननीय बीजे राजभर जी का घर पड़ता है, घर के ठीक सामने जैसे हम आए, पुलिस ऑलरेडी पहले से वहां मुस्तैद थी। हमें पुलिस ने रोकने का प्रयास किया, हमें पीछे जाने पर मजबूर कर रही थी, लेकिन हमने हमारे हौसले और माँ बहनों के हौसले के आगे पुलिस एक भी नहीं टिक पाई। और अंततः पुलिस से लड़ते हुए, चूंकि हम सही लड़ाई लड़ रहे थे, न्याय की लड़ाई लड़ रहे थे, पेपर से ठीक थे, हम सब कुछ ठीक थे, अंततः हमने जिला कलेक्ट्रेट तक जिलाधिकारी को अपना ज्ञापन सौंपा और कार्यक्रम को आगे बढ़ाया। आपने उस कार्यक्रम को देखा, बहुत सारे एक चैनल वालों की तो कम से कम 85,000 व्यू चला गया है, बाकी हर चैनल का वो 2,000, 4,000, 5,000 चल रहा है। उतनी बड़ी घटना हुई, उतना बड़ा कार्यक्रम हुआ, लेकिन हमें दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि किसी नेता ने हमें फोन करके बधाई तक नहीं दिया, हमारा हाल समाचार नहीं लिया, जबकि पुलिस के साथ हमारा मुठभेड़ हुआ, हमारा कुर्ता फाड़ा गया था, हमारा चश्मा टूटा था, हल्का बल प्रयोग हुआ था, लेकिन किसी हमारे समाज के बड़े नेता, जो समाज, क्या हम समाज के अंग नहीं हैं, लेकिन किसी ने हमारा हाल चाल लेने नहीं गया। हमारा तो दूर है, हो सकता है कि हमें अपना प्रतिद्वंदी मानते हो, लेकिन उस पीड़ित परिवार के घर तक आज भी लोग 4 महीना 3 महीना से ऊपर क्रॉस कर रहा है, आज भी लोग उस पीड़ित परिवार के घर तक कोई नहीं गया। बीजे राजभर का क्षेत्र की घटना है, बीजे राजभर का पिंटू राजभर परम मित्र था, लेकिन मित्रता क्या निभाएंगे, वो एक आम पब्लिक समझ करके जात के नाम पे, समाज के नाम पर भी उसके घर मृत होने के बाद आज तक कभी नहीं गए। मित्रों, ये चीज है। तो इन चीजों को ध्यान में रख करके हमने शेरे पूर्वांचल एक आंदोलनकारी संगठन का निर्माण किया है कि इस संगठन से नौजवान हमारे जुड़े, बहुत से बहुत तादाद में जुड़े, हर जनपद से जुड़े, हर ब्लॉक से जुड़े और हर परिवार से एक एक नौजवान जुड़े। मित्रों, मैं दावे के साथ कर रहा हूं, जिस दिन हमारा एक गांव से 5 नौजवान, परिवार छोड़िए, एक गांव से जिस दिन 5 नौजवान इस संगठन में जुड़ जाएंगे तो हमारे संगठन की तादाद लाखों में होगी। और जिस दिन हमारे संगठन की तादाद लाखों में हो जाएगी उस समय और यह संगठन एक दिन लखनऊ में अपनी ताकत को दिखा देगी। मित्रों, मैं दावे के साथ कर रहा हूं कि नेता प्रेता तो क्या, अपराधी भी आपके घर जाने से और आपके साथ दुर्व्यवहार करने में कतराएंगे। उन्हें सोचना पड़ेगा, इसलिए सोचना पड़ेगा कि इनकी तादाद अधिक है और ये लड़ने वाली जाति है, मर मिटने वाली जाति है। हमें राजा बनने, हमारी जात राजा बन करके राज भोगने वाली जातियां नहीं है। इतिहास उठा करके देखिए, इतिहास पढ़िए, हम लड़ने वाले जाति हैं। हम लड़ने वाले नहीं होते तो स्वतंत्र भारत में हम क्रिमिनल ट्राइब एक्ट में नहीं होते। यह एक ज्वलंत उदाहरण है।
राम आशीष जी लिखते हैं आपकी, आप लोग क्या चाहते हैं, या हमसे पूछ रहे हैं? हमसे पूछ रहे हैं तो लिखिए कि हम क्या चाहते हैं। शायद आप देर से आए जुड़े हैं, इसलिए आपको पता नहीं है कि हम क्या चाहते हैं। हम यह चाहते हैं राम आशीष राजभर जी कि आपके और आपके परिवार के ऊपर, आपके समाज के ऊपर अत्याचार हो रहा है, तो आप और आपको मदद चाहिए या आप किसी की मदद करना चाहते हैं तो आप शेरे पूर्वांचल एक आंदोलनकारी संगठन है, इस संगठन में जुड़िए। तो आपका नाम ही नहीं सुना राम आशीष जी, आप हमारा नाम नहीं सुने हैं, हो सकता है कि नहीं सुने होंगे, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हमारा नाम सुने होंगे, लेकिन नहीं सुने हैं तो आप जान लीजिए और हमारा प्रोफाइल खोल के देख लीजिए। आपको ज़्यादा हमें बताने की ज़रूरत नहीं है, आप समझ जाएंगे, जान जाएंगे। प्रोफाइल के द्वारा एक दूसरे के बारे में आदमी जान जाते हैं। कोई बात नहीं है, मैं कोई राजा नहीं हूँ, मैं कोई क्रिमिनल नहीं हूँ, मैं कोई बड़ा डकैत नहीं हूँ, मैं कोई बड़ा नेता नहीं हूँ, इसलिए आप नहीं जानते हैं। मैं अन्याय के खिलाफ, अत्याचार के खिलाफ लड़ने वाला एक छोटा सा कार्यकर्ता हूँ, बस यही हमारा परिचय है। विशेष जानकारी के लिए आप हमारे फेसबुक को खोलिए और पूरे प्रोफाइल को देखिए, उसके बाद फिर बात करिएगा। अभिमन्यु राजभर जी, आप सभी जितने सभी आप लोग जुड़े हैं, मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोगों का हमारा जो काम है अच्छा लगेगा तो हमें स्नेह प्रेम दुलार दीजिएगा, नहीं लगे तो हमें यह आदेश जरूर करिएगा कि हमसे क्या गलतियां हो रही हैं, हम आपके गलतियों पर ध्यान देंगे और गलतियों से बचने का प्रयास करेंगे। इन्हीं सबों के साथ इस नवरात्र के पावन पर्व पर, इस नवरात्र के शुभ दिन में मैं आप सभी को माता रानी की कृपा से निवेदन करूंगा कि आप सभी पर माता रानी की कृपा बने रहें। जय हिंद, जय भारत, जय।
जय जय सुहेल देव।